इस शूटर का सुराज हरियाना पुलिस के हाथ लगा है इस शूटर का नाम अतुल बताय जा रहा है और सूटरू के मताबिक पुलिस को शुरवाती जांच में ये जानकारी मिली है किस हत्या कांड में देश के बाहर मौझूद एक कुख्याद गांग्स्टर का हाथ हो सकता है जिसने सुपारी लेकर अपने शूटरों को काम को अंजाम देने के लिए लगाया है तो देखें इसमें विदेशी हाथ भी यहाँ पर हो सकता है जजर में अंजाम दिये गए इस डेवल मॉर्डर के मामले में एक के बाद एक कई खुलासे लगातार हो रहे है और अब जो यह खुलासा हुआ है यह बता रहा है कि इसमें विदेशी कुख्याद गैंक्सरों का हाथ भी हो सकता है और पुलिस के हाथ एहम सुराग लगातार लग रहे है और इस चूटर का नाम अतुल बताया जा रहा है और सूत्रों के मताबिक पुलिस शुरवाती जांच में लगातार जानकारी जुटा रही है सत्या कांड से जुड़ी हुई लेकिन देश के बाहर भी इसके तार फैलते हुए लगातार सामने आ रहे है और कई नाम इसमें और हो सकते हैं और कुख्याद गैंक्सर के नाम भी इसमें शामिल है इसके भी सुराग पुलिस के हाथ लगातार लग रहे हैं जिसमें सुपारी लेकर अपने शुटरू को काम को अंजाम देने के लिए लगाया तो ये बड़ी ख़बर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं और ये तस्वीर भी उस वक्त ही आप देखिए अपनी गाड़ी में उस वक्त मौझूथ है उनके साथ वो ड्राइवर भी मौझूथ था लेकिन आगे क्योंकि फाटक बंद था तो उनको अपनी गाड़ी वहीं पर रोपनी पड़ी लेकिन अचानक से दो शूटर वहाँ पर आते हैं और ये गाड़ी की तस्वीर आप देख रहे हैं ये शूटरू की गाड़ी है और इसका जो नंबर था वो भी कहा जा रहा है कि फर्जी नंबर था और बड़ी कबर आ रही है हर्याना से जहां हर्याना के आएनल्ड अध्यक्ष नफे सिंग हत्या कंड में इस्तिमाल कार फरीदाबाद की थी लेकिन कार का नंबर फर्जी निकला है और खबर यह है कि शूटर के सुराग पुलिस को अब मिल गए है और उनको पकड़ने के लगातार दबिश यहां पर भी जा रही है लगातार पूरी इन्वेस्टिकेशन इस पूरे मसले को लेकर चल रही है लेकिन शाम को जब यह हुआ तो तमाम समर्थक भी आएनल्ड ले सिंग हत्याकांड में इस्तमाल कार फरीदा बात की थी लेकिन कार का जो नंबर था वो फर्जी निकला और खबर अब यह भी है कि एक शूटर के सुराग पुलिस को मिले है और जल्दी उसको पकड़ने के लिए जगा जगा दबिश भी दी जाएगी इसमें तमाम जो जेंस सिंग राठी हत्याकांड की जांच कर रही हर्याना पुलिस ऐसे पाटन पर अब जांच कर रही है जुसमें कई हाई प्रोफाइल हत्या को अंजाम दिया गया पंजाब में सिद्धू मुसे वाला हत्याकांड को ऐसे ही अंजाम दिया गया और हमलावर चार से जादा थे और आधुनिक हत्यारों का उन्होंने इस्तिमाल किया था बकाईदार रेकी की गई और मूसे वाला की कार का पीछा करके मौका मिलते ही हमले को अंजाम दिया गया और ठीक ऐसे ही इसी प्रक्रिया से नफे सिंग हत्याकांड को भी अंजाम दिया गया है ठीक किसी तर्स पर राजस्तान का गोगा मेणी हत्याकांड भी अंजाम दिया गया जिसमें शूटर्स प्रोफेशनल थे, हत्यार आधुनिक थे और ठीक इसी पाटरण पर अब राजू ठेट हत्याकांड को भी अंजाम दिया गया था पुलिस इंवेस्टिकेशन फिलाल क्या कह रही है। पुलिस इंवेस्टिकेशन फिलाल क्या कह रही है। पुलिस को काफी कुल लीट मिलेंगी और लगतार पुलिस जो है वो हमला वरो की तलाश में जगे जगे चापे मारी कर रही है। पुलिस इंवेस्टिकेशन फिलाल क्या कह रही है। और उनने कहा कि विपक्ष की तसल्ली के लिए CBI जाच भी इसमें मुम्किन है। आनन्द इस वक्त माइस सा जुड़े हुए हैं। आनन्द STF तो जाच करी रही है। शुरुवाती जो अंगल्स हैं वो किन किन मुद्दो को लेकर हैं। कैसे अभी जाच आगे चल रही है। देखिए हरियाना पुलीस और दिल्ली पुलीस की इस प्राइदा सेल जो है वो इस पैटन पर भी इस पूरे मामली की जाच करी कि जिस सर्ज पे सिद्दू मुसे वाला हत्याकांड को अंजाम दिया गया। वही पैटन जो है वो नफे सिंग हत्याकांड में इस्तमाल किया गया है। जो इनके परिवार वाले हैं जो परिजन है वो क्या बता रहे हैं क्या यह आपसी रंजिश का पूरा मामला था या फिर क्या जुडता हुआ उनके हिसाब से दिख रहा है उन्हें। जो परिवार नफे सिंग के परिवार ने दच कराई हैं कि उन्हें जमीन का बगई विवाद चला दा और लगतार उस परिवार की तरब से नफे सिंग को धंकिया मिल रही थी। लाल पुलिस ने फायर दच कर ली है, पुलिस उन साथ लोगों से भी लगतार पूस्ताज करने की कोशिच कर रही है। अब तक हलाकि कोई गिरपतारी इस पूरे मामले में नहीं हुई लेकिन लगातार ना केवाल दिल्ली, हरियाना, पंजाब, राजिस्थान, कई राज्यों में जो है वो लगातार पूलिस की रेट जारी है जी तो इन्वेस्टिकेशन लगातार आगे बढ़ता हुआ चल रहा है लेकिन एक के बादे कई सारे खुलासे इसमें हो रहे हैं पांच लोग हिरासत में लिये गए हैं, साथ नामजद हैं, आगे तार कहां कहां जुड़ रहे हैं, सवाल यही है हर्याना के जज़र में आएनल्डी नेता नफे सिंग राठी हत्याकांड की जांच लगातार जारी है हर्याना पुलिस ऐसे पाटरन पर जांच कर रही है, जिसमें कई हाई प्रोफाइल हत्या को अंजाम दिया गया और मुसे वाला की कार का पीछा करके मुका मिलते ही हमले को अंजाम दिया गया और ऐसे ही नफे सिंग हत्याकांड को भी अंजाम दिया गया है ठीक इसी तर्ज पर राजस्थान का गोगमेरी हत्याकांड भी था, उसको भी ऐसे ही अंजाम दिया गया था यहाँ पर कई अंगल से जाच होगी और ऐसे में तस्वीरे लगाता है हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से एक के बाद एक कई सारी गोली बारी यहाँ पर की गई और उनकी गाडी में भी वो निशान है लेकिन उनके ड्राइवर को जिन्दा छोड़ दिया जाता है और बक देखिए पुलिस के लिए सबसे बड़ी चुनोती यही है कि सबसे पहले सूटर्स को गिरपतार किया जाए गाड़ी बरामत की जाए और जो हतियार है उन्हें बरामत किया जाए क्योंकि सूटर्स के गिरपतार होने के बाद यह तेहो पाएगा कि सूटर्स ने किसके कहने पेज हत्याकांड को अंजाम दिया क्या कोई निजी दुश्मनी थी जो नफे सिंग थी उनकी या ये कोई जमीन भी बात था या कोई नफे सिंग से एक्स्टॉर्शन की कॉल कर रहा था जिस तरह से लगतार अभी हरियाना में हमने देखा हरियाना राजिस्थान दिल्ली एंस से फिरोती की रकम मांगते हैं रकम नहीं मिलने पर उनके घर पे फाइरिंग करते हैं तो इन तमाम एंगल्स को पुलिस रूल आउट कर रही है और इसी के इर्दगिर जो है वो हत्याकांड की गुत्थी पुलिस को सोलस्ती नजर आ रही है तो अब पुलिस के लिए सब्ष कर रही है एक अतुल नाम के शूटर का भी नाम सामने आ रहा है जिसको भी अडिन्टिफाइब करने की कोशिच की जा रही है जो सीचीडी फुटेज है उससे कई लोगों के चेहरे जो है वो पुलिस के हाथ लगे हैं और इन चेहरों के आधार पर अब पुलिस जो है दलग कुछ दिख पा रहा है देखे पूरी रेकी यहां पर की गई थी एक प्रॉपर पैटन लेकर फॉलो किया गया था आगे उसको लेकर भी क्या पुलिस इंवेस्टिगेशन जा रही है क्योंकि रेकी की गए थे उसके बाद ही शूटरों को शायद पता था कि कहीं से वो जा र रेक है और उस रेलवे ट्रेक पे बकाईदार नवा रहा है